हेलो फ्रेंड्स, आज फिर से मेरे वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे C D S exam one 2021 का क्वेश्चन पेपर है और ये सब्जेक्ट आपका इंग्लिश है। तो इंग्लिश सब्जेक्ट का आपको 2021 का क्वेश्चन पेपर यहाँ पर हम दिखाने वाले हैं और उसका आंसर भी आपको बता देंगे कि कौन सा इसका आंसर सही है। आप वीडियो को रोक करके क्वेश्चन पढ़ करके और समझ करके अपने आंसर को मैच कर लीजिएगा, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको जितने भी सी डी एस एग्जाम का one, C D S exam one हो या फिर सी डी एस एग्जाम टू हो, जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो सब आपको मेरे चैनल पर मिलेगा। और साथ ही साथ मैं आपको बता देते हैं कि एन डी ए का भी क्वेश्चन पेपर इस चैनल पर मिलेगा, तो आप मेरे चैनल से ज़रूर बने रहिए। और इस प्रकार के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ये आपको बहुत मदद करेगा आपके रिवीजन के लिए। और प्लस में आपको ये भी बताया कि किस तरह से क्वेश्चन आता है, किस टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन आता है। चलिए, तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे हाँ इंग्लिश का क्वेश्चन पेपर। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके भी बताइएगा। तो इसमें हम लोग देखेंगे टोटल जो क्वेश्चन रहेगा वो 120 क्वेश्चन रहेगा और यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिखाएंगे और इसका आंसर बता देंगे। क्वेश्चन आप रीड कीजिएगा क्योंकि 120 क्वेश्चन है तो क्वेश्चन रीड वगैरह करेंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लगे लग जाएगा, इसीलिए वीडियो का आप रोक करके और क्वेश्चन पढ़ करके उसके बाद अपने ऑप्शन को मैच कीजिएगा। तो पहला स्टार्ट होता है यहाँ से स्पॉटिंग एरर्स। तो देख लीजिए डायरेक्शन दिया हुआ आपको अच्छे से दिखाएंगे, क्लीन दिखाएंगे, ठीक है, ताकि क्वेश्चन पढ़ने में कोई दिक्कत ना हो। तो क्वेश्चन नंबर वन स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर वन है, क्वेश्चन नंबर वन का जो सही ऑप्शन हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर वन का जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी हो गया। फिर सेकंड क्वेश्चन का जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर सी, तो इसका सी ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड, थर्ड का भी ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four, question number four का option number C and question number five का ऑप्शन नंबर सी और क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन नंबर आपको सभी ऑप्शन दिखाते हैं, ठीक है, देख लीजिए। और क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, इसका ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन है, क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर एट, एट में देख लीजिए इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही, नो एरर। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपका नाइन, नाइन में देख लीजिए क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन नंबर सी सही है। क्वेश्चन नंबर टेन का ऑप्शन नंबर डी एंड आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं तो देखिए हाँ एडम्स एंड फ्रेजेस से क्वेश्चन है तो इसको आप देख लीजिए। और प्रीवियस ईयर का जितने भी आप एडम्स फ्रेजेस देखेंगे तो इससे आपको जरूर पता चल जाएगा कि अधिकतर जो एडम्स फ्रेजेज है वो कहाँ से आते हैं और किस तरह के आए हैं, ठीक है, तो ये सब जरूर आप देख लीजिए। और सी डी एस एग्जाम वन का जो है दो हज़ार इक्कीस का मैथ और जीके का भी अपलोड किया हुआ उसको भी आप जा करके देखिए।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह। क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपको दिखाते हैं, ये रहा क्वेश्चन नंबर ग्यारह। तो इसका जो सही ऑप्शन है, इन चारों में से जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़े, नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर बारह, वेज एंड मीन्स। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का जो सही ऑप्शन हो जाए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर तेरह, अप इन आर्म्स। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो सही ऑप्शन है वो हो जाएगा सी। इसके बाद आगे बढ़ें, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर चौदह, बिग टिकट। तो ये इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा B. And fifteen question number क्या है, बोल्ट फ्रॉम द ब्लू. तो इसको आप अच्छे से ऑप्शन देख लीजिए, ठीक है। और इसका जो सही ऑप्शन है वो हो जाएगा ए, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे बढ़े, नेक्स्ट आपका sixteen, be allow into yourself. तो <clears throat> इसका जो क्वेश्चन नंबर सोलह का जो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर सत्रह, स्पीक अप। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का जो सही ऑप्शन है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, तो क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर उन्नीस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए, इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो है ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर बीस। क्वेश्चन नंबर बीस से देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर बीस का सही ऑप्शन हो जाएगा सी। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट है, तो ये आपका कंप्रहेंशन से सवाल रहेगा, ठीक है। तो आप इसको हम छोटा कर दे रहे हैं ताकि आपको एक ही स्लाइड में दिख जाए, ठीक है। तो देखिए आप अच्छे से वीडियो को रोक करके पैसेज वन आप पढ़ लीजिए इसको, ठीक है। इसके बाद आगे हम लोग चलते हैं तो नेक्स्ट आपका है अगला आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन आएगा। तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देख लीजिए, इसको और बड़ा करते हैं। ये रहा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, देख लीजिए इसको। इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका question number twenty two, question number twenty two, question number twenty two का ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। इसके बाद है ट्वेंटी थ्री, तो ट्वेंटी थ्री यहाँ पर क्वेश्चन है, ये आपका क्वेश्चन है और ऑप्शन आपको और दिखा रहे हैं, ऑप्शन तो एक यहाँ पर है, ठीक है, और बाकी का तीन भी आपको दिखा रहे हैं, तो बाकी का तीन यहाँ पर है, ठीक है। तो अब तेईस का जो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट हो गया। चलिए इसके बाद है नेक्स्ट आपका है चौबीस, चौबीस का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट आपका है पच्चीस, पच्चीस में देख लीजिए, पच्चीस का जो ऑप्शन सही होगा वो सी।
चलिए इसके बाद ये पैसेज टू आपका है, वो पैसेज वन था, ये आपका पैसेज टू है, इसको आप अच्छे से देख लीजिए। तो इसको आप अच्छे से देखिए, इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो हाँ, पैसेज टू में आपको पाँच क्वेश्चन इसमें भी मिलेगा, पाँच उसमें था, पाँच इसमें। तो देखिए हाँ, ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन नंबर में आते हैं, ये रहा आपका ट्वेंटी सिक्स। इसका जो सही ऑप्शन है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। चलिए इसके बाद है ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। इसके बाद है ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट का दो ऑप्शन तो आपको यहाँ पर मिल रहा है, बाकी का दो भी आपको दिखा रहे हैं, ठीक है। तो बाकी का दो ऑप्शन यहाँ पर है। चलिए तो दो वहाँ पर और दो यहाँ पर, तो इसमें से ऑप्शन कौन सा सही है, तो ऑप्शन इसमें से जो सही है वो है डी, ठीक है। तो ट्वेंटी एट का हो गया डी। चलिए इसके बाद आगे बढ़े हम लोग, तो नेक्स्ट आपका ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो बी करेक्ट है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट आपका है थर्टी, तो थर्टी क्वेश्चन देख लीजिए, इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो है ए। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका देख लीजिए इसमें क्या कर रहा है, तो ordering of words in a sentence, तो आप डायरेक्शंस पढ़ लीजिए, इसको देख लीजिए, ठीक है। और कौन सा ये जो दिया हुआ है सेंटेंस, इसका ऑर्डर इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ये आपको बताना है, ठीक है। ये चार ऑप्शन है थर्टी वन का, और ये आपको बताना है कि कौन सा ऑर्डर इसमें सही है, ठीक है। तो थर्टी वन का जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है थर्टी टू, इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही है। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है थर्टी थ्री, थर्टी थ्री देख लीजिए, इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ते हैं थर्टी फोर, थर्टी फोर का ऑप्शन नंबर इसका भी डी सही है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट आपका है थर्टी फाइव, थर्टी फाइव का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर डी सही है। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है थर्टी सेवन, थर्टी सेवन का ऑप्शन नंबर बी सही है। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है थर्टी एट, थर्टी एट का ऑप्शन नंबर सी, और थर्टी नाइन, थर्टी नाइन का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसका भी सी सही है। इसके बाद है फोर्टी, फोर्टी का ऑप्शन नंबर बी सही है। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कौन सा है, तो ऑर्डरिंग ऑफ सेंटेंस इसमें आपको बताना है। ऑर्डरिंग ऑफ सेंटेंस यहाँ पर दिया हुआ, आप डायरेक्शंस पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका फोर्टी वन, फोर्टी वन क्वेश्चन अच्छे से देख लीजिए। ये रहा आपका फोर्टी वन क्वेश्चन, इसको आप अच्छे से देख लीजिए, ये फोर्टी वन है। चलिए तो इसको आप अच्छे से देख लीजिए और इसका ऑप्शन आपको दिखाते हैं, ये रहा इसका ऑप्शन। तो फोर्टी वन का जो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है फोर्टी टू, ये रहा क्वेश्चन 42, इसको अच्छे से पढ़ लीजिए, ठीक है। तो 42 का आपको ऑप्शन हम दिखा रहे हैं, क्वेश्चन आप अच्छे से पढ़ लें। चलिए इसके बाद इसका 42 का जो ऑप्शन है वो यहाँ पर है, ठीक है, ये 42 का ऑप्शन है। चलिए तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ें, फिर से एक बार क्वेश्चन देख लीजिए 42 का, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट है आपका 43, 43 में देख लीजिए क्वेश्चन अच्छे से। इसके बाद इसका ऑप्शन बताते हैं। तो 43 का जो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है 44, 44 क्वेश्चन देख लीजिए और इसका ऑप्शन आपको दिखा रहे हैं। चलिए तो ये 44 का ऑप्शन नंबर सी सही है। और इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका 45, 45 क्वेश्चन देख लीजिए और इसके बाद इसका ऑप्शन आपको हम दिखाते हैं, ठीक है। 45, तो ये ऑप्शन इसका यहाँ पर है 45 का। 45 का ऑप्शन नंबर बी सही है। इसके बाद है आपका 46, 46 क्वेश्चन आप अच्छे से देख लीजिए। इसके बाद इसका ऑप्शन आपको हम दिखाते हैं। तो 46 का जो सही ऑप्शन है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है हाँ 47, 47 क्वेश्चन आप अच्छे से देख लीजिए, ये रहा 47। चलिए तो 47 का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही है। इसके बाद 48 है, 48 क्वेश्चन आप अच्छे से देख लीजिए। इसके बाद इसका ऑप्शन बताते हैं। 48 रहा आपका बाकी का क्वेश्चन 48 का, ठीक है। तो ये रहा आपका बाकी का क्वेश्चन और ऑप्शन भी है। तो 48 का जो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है 49, 49 देख लीजिए क्वेश्चन, और 49 का जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी सही है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आपका है 50, 50 क्वेश्चन देख लीजिए, ठीक है। तो 50 को क्वेश्चन आप अच्छे से देख लीजिए और इसका बाकी का यहाँ भी है, ठीक है। तो 50 का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है फिल इन द ब्लैंक्स, तो ये डायरेक्शन आप पढ़ लीजिए और इसके बाद आपको दिखाते हैं 51, ठीक है। ये रहा आपका 51 क्वेश्चन नंबर, इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही है। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है हाँ 52, 52 क्वेश्चन देख लीजिए, 52 का ऑप्शन नंबर बी सही है। इसके बाद नेक्स्ट है आपका हाँ 53, 53 क्वेश्चन देख लीजिए, इसका जो सही ऑप्शन है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है हाँ 54, 54 क्वेश्चन देख लीजिए, 54 का जो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट है। इसके बाद नेक्स्ट आपका है Fifty five, fifty five question आप देख लीजिए। तो फिफ्टी फाइव का जो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही है। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स क्वेश्चन देख लीजिए। इसके बाद आपको इसका ऑप्शन बताते हैं, ठीक है। तो फिफ्टी सिक्स का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। चलिए इसके बाद है फिफ्टी सेवन, तो फिफ्टी सेवन का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है फिफ्टी एट, फिफ्टी एट का जो सही ऑप्शन है, फिफ्टी एट का जो करेक्ट ऑप्शन है, क्वेश्चन आप अच्छे से देख लीजिए। इसके बाद इसका जो ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर डी। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है फिफ्टी नाइन, फिफ्टी नाइन क्वेश्चन आप अच्छे से देख लीजिए। इसके बाद इसका ऑप्शन बताते हैं। तो फिफ्टी नाइन का जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ें, नेक्स्ट आपका सिक्सटी है। सिक्सटी क्वेश्चन का जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है एंटीनम्स आपको बताना है, जो अंडरलाइन किया हुआ है सेंटेंस में क्वेश्चन में, उसी को आपको एंटीनम बताना है, अपोजिट इन मीनिंग, ठीक है। चलिए तो इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो नेक्स्ट आपका है हाँ क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन, सिक्सटी वन आप अच्छे से देख लीजिए, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन आप अच्छे से देख लीजिए। सिक्सटी वन का जो सही आ, सही ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, तो इसका बी हो जाएगा। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें, नेक्स्ट आपका है सिक्सटी टू, सिक्सटी टू का करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा सही। चलिए इसके बाद है सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसका भी बी सही है अलिव। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर का ऑप्शन नंबर डी सही है, ऑप्शन नंबर इसका डी सही है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव का आ, सही ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट आपका है सिक्सटी सिक्स, इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आपका है सिक्सटी सेवन, सिक्सटी सेवन का ऑप्शन नंबर सी सही है। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है हाँ सिक्सटी एट, सिक्सटी एट का जो सही ऑप्शन हो जाएगा इसका भी ऑप्शन नंबर सी सही है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन का जो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसका भी बी सही है, बाकी का भी ऑप्शन आप देख लीजिए। चलिए इसके बाद नेक्स्ट आपका है सेवेंटी, ठीक है। तो सेवेंटी का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो भी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी हो गया सही, ठीक है। तो ये था एंटीनम, ठीक है। अब इसके बाद देखते हैं कि कौन है क्लोज कंपोजिशन है, तो इस डायरेक्शंस को आपको हम दिखाते हैं। ये रहा आपका डायरेक्शंस, इसको आप देख लीजिए। इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन पर, ठीक है। तो सेवेंटी वन क्वेश्चन आप देख लीजिए। सेवेंटी वन का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो है ए।
ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद है सेवेंटी टू, सेवेंटी टू का ऑप्शन नंबर बी सही है। और नेक्स्ट आपका सेवेंटी थ्री, सेवेंटी थ्री का ऑप्शन नंबर डी। और इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है सेवेंटी फोर, सेवेंटी फोर का ऑप्शन नंबर भी डी सही है। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव का ऑप्शन नंबर ए सही है। और इसके बाद है सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सिक्स का ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है सेवेंटी सेवन, सेवेंटी सेवन का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। और सेवेंटी एट है, सेवेंटी एट का ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट आपका है सेवेंटी नाइन, सेवेंटी नाइन का ऑप्शन नंबर सी सही है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद एट्टी है तो एट्टी का भी आंसर देख लीजिए, एट्टी का भी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। चलिए इसके बाद सिनम आपको बता, बताना है जो अंडरलाइन किया हुआ है क्वेश्चन में, ठीक है, उस वर्ड का आपको सिनम बताना है। क्लियर है। चलिए तो क्वेश्चन में आते हैं। तो इसमें भी दस क्वेश्चन देखेंगे, सिनम में भी, तो एंटीनम से भी दस, सिनम से भी दस। चलिए तो एटी वन, एटी वन का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए हो गया इसका सही। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका एटी टू, एटी टू का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो है ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद आगे बढ़ें, नेक्स्ट आपका है एटी थ्री, एटी थ्री का जो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही है। इसके बाद है एटी फोर, एटी फोर का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। इसके बाद है एटी फाइव, एटी फाइव का ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। इसके बाद नेक्स्ट आपका है एटी सिक्स, एटी सिक्स क्वेश्चन आप देख लीजिए, अच्छे से पढ़ लीजिए। इसका जो करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए सही है। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है एटी सेवन, एटी सेवन देख लीजिए, एटी सेवन का जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद आगे बढ़ें, नेक्स्ट आपका है एटी एट, एटी एट का जो सही ऑप्शन है वो है सी। इसके बाद आगे बढ़ें, नेक्स्ट आपका एटी नाइन है, एटी नाइन का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। इसके बाद है आपका नाइन्टी, नाइन्टी का जो सही ऑप्शन है वो है ए। चलिए इसके बाद ये सिनम से भी दस क्वेश्चन हो गया। अब है पार्ट्स ऑफ स्पीच, ठीक है, पार्ट्स ऑफ स्पीच से आपको बताना है तो डायरेक्शन पढ़ लीजिए, ठीक है। और इसके बाद क्वेश्चन पर चलते हैं। दोस्तों आप ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगता है, लाइक ज़रूर करें, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है नाइन्टी वन, तो नाइन्टी वन क्वेश्चन आप देख लीजिए। तो नाइन्टी वन का जो सही ऑप्शन हो जाएगा, नाइन्टी वन क्वेश्चन का जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर सी प्रीपोजिशन। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है नाइन्टी टू, 92 का जो करेक्ट ऑप्शन है, 92 का जो करेक्ट ऑप्शन है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। और अगर दोस्तों आपको किसी भी इंग्लिश ग्रामर के टॉपिक पर अगर आपको अच्छे से डिटेल जानकारी चाहिए तो आप ज़रूर कमेंट करें, उस पर आपका ज़रूर वीडियो मिल जाएगा, ठीक है, हम बना करके आपको देंगे, ठीक है। तो आप कमेंट क्या कीजिए, अगर किसी टॉपिक पर चाह चाहिए आपको तो आप ज़रूर हमें बताया कीजिए, ठीक है। चलिए इसके बाद 92 तो बता दें, इसके बाद नेक्स्ट आपका है 93। 93 का जो सही सही ऑप्शन है वो है सी। चलिए इसके बाद है आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है 94, 94 का ऑप्शन नंबर बी और नेक्स्ट आपका है 95, 95 का option number B and 96, 96, 96 का ऑप्शन नंबर इसका भी बी। इसके बाद है 97, 97 का ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आपका 98, 98 का ऑप्शन नंबर बी और नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है 99, 99 का ऑप्शन नंबर बी और 100 क्वेश्चन आपका ये रहा, इसका ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है, आ, देख लेते कौन सा है, कंप्लीशन ऑफ सेंटेंस, ठीक है। तो डायरेक्शंस आप पढ़ लीजिए और इसके बाद हम लोग चलते हैं, आ, फिर से 10 क्वेश्चन देखेंगे इस पर। तो चलिए इसको देखते हैं। 101 क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो आपको दिखाते हैं, 101, ठीक है। इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए सही है। चलिए इसके बाद है 102, 102 का ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आपका 103, 103 का ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आपका है 104, 104 क्वेश्चन आप देख लीजिए, इसके बाद इसका ऑप्शन बताते हैं। तो 104 का ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आपका है 105, 105 क्वेश्चन आप अच्छे से देख लीजिए, इसके बाद इसका ऑप्शन बताते हैं। तो 105 का जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर डी। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है 106, ठीक है। तो 106 का जो सही ऑप्शन हमें लग रहा है दोस्तों वो ऑप्शन नंबर ए होना चाहिए, लेकिन आप कमेंट करके बताइएगा कि इस आपके अनुसार इसका ऑप्शन क्या होना चाहिए, ठीक है। तो ये आपके ऊपर है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका 107, 107 का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो है सी। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका 108, 108 का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ए। बाकी का भी दो ऑप्शन आपको दिखाते हैं, ये रहा बाकी का भी दो ऑप्शन, ठीक है। चलिए इसके बाद 109 है, 109 का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो है डी।
चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है एक सौ दस, एक सौ दस का जो सही, सही ऑप्शन है वो है सी, ठीक है। बाकी का भी ऑप्शन आप अच्छे से देख लीजिए। चलिए तो ये था। अब हम लोग देखते हैं प्रीपोजिशन एंड डिटर्मिनर्स, तो इससे हम क्वेश्चन देखते हैं, तो आप डायरेक्शन देख लीजिए। चलिए इसके बाद हम लोग स्टार्ट करते हैं हाँ, एक सौ ग्यारह क्वेश्चन नंबर, तो एक सौ ग्यारह का देख लीजिए, एक सौ ग्यारह का ऑप्शन नंबर ए विथ सही हो जाएगा। इसके बाद एक सौ बारह है, एक सौ बारह का ऑप्शन नंबर ए एन सही हो जाएगा। चलिए इसके बाद आपका नेक्स्ट आपका एक सौ तेरह, तो एक सौ तेरह का जो सही ही ऑप्शन है वो है बिटवीन, ठीक है, ये सही हो जाएगा। Don't read between the lines, ठीक है, हाँ रीड द लाइंस. चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो ऑप्शन नंबर हाँ बी करेक्ट हो गया एक सौ तेरह का। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है एक सौ चौदह, तो एक सौ चौदह में आते हैं, ये रहा आपका एक सौ चौदह क्वेश्चन, इसको देख लीजिए। इसका जो सही ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर बी सही है। चलिए इसके बाद एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह का ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आपका है एक सौ सोलह, एक सौ सोलह का जो सही ऑप्शन हो जाएगा, एक सौ सोलह का जो सही ऑप्शन है वो है सी, ए लगेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर इसको यूनिक पढ़ते हैं, ठीक है, तो इसीलिए ये कांस्टेंट प्रोनाउंसिएशन है, इसीलिए तो कॉन्सोनेंट प्रोनाउंसिएशन है, इसीलिए यहाँ पर लगेगा ए। चलिए इसके बाद एक सौ सत्रह है, एक सौ सत्रह का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा ऑफ। इसके बाद नेक्स्ट आपका है एक सौ अठारह, तो एक सौ अठारह क्वेश्चन आप देख लीजिए और इसका जो ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, तो डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, द लगेगा यहाँ पर। चलिए इसके बाद नेक्स्ट आपका एक सौ उन्नीस, एक सौ उन्नीस का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा ऑन, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़े नेक्स्ट आपका है एक सौ बीस, एक सौ बीस का जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा। ये था दोस्तों N D A sorry C D S exam one दो हज़ार इक्कीस का क्वेश्चन पेपर, जो कि आपको हम आंसर भी बताएं, ठीक है। इसी तरह से आप चाहते हैं कि आपको क्वेश्चन मिलता रहे तो आप कमेंट करके बताए कीजिए।